तिम लोगों को याद होगा कि मैं 30th March से GTA 5 की गेमिंग कर रहा हूं और पहला गेम भी मैंने GTA 5 का ही खेला था और अभी तक मैं सारे मिशन कंप्लीट ही नहीं कर पाया इतना बिगार इतना नूबड़ा हूं मैं तो आज मैंने सोचा है कि GTA 5 के दो मिशन, तीन मिशन, चार मिशन, दस मिशन, एक साथ करूँगा और जितना जल्दी हो सके GTA 5 को कंप्लीट करूँगा तो चलो GTA 5 की गेमिंग करते हैं अबई यह क्या हुआ अबई यह क्या अबई तो फिर शञवर मैंट मिशन कर लेंते हैं यह कैसे हो गया। इस अब होता है गम क्रैश भी होता है क्या। अब गाई देखो ना गीम मेरा गेम मेरा angaya game load game load game load game अभय यार ॽ No game नी वहुत यह सारे अभी अभय यह क्या हुआ यह हुआ यह्वा कैसे मुझे समझ में नहीं हारा कि अपक्र क्धियर नूगेंके है तो ही मेंगा हुँ हब सारी पचास के इसमें जीटिये 5 में complete missions डलते ना तो हमें complete missions डाल लेगी इसमें कोशिश करता हूँ और वहीं से continue करेंगे जहां से हमने last time छोड़ा था जो माइकल को हम बचा कर लेकर आये थे कटने पिटने से कीमा बनने से तो उसको आप वहीं से continue करेंगे हर हाल में मैं इसका हल ढूंड के रहूंगा लेकिन बस यह हो जाई यह होना बहुत जादा जरूरी है क्योंकि बहुत सारे missions मैंने केल लिये थे अब 50 दिन दुबारा लगई है मुझे अगर मैं दुबारा दे केलूंगा तो तो इसलिए मैंने लाजमी इसके mission सारे के सारे डाउनलोड करके install करने है save करने है और फिर दुबारे से continue करने है तो भईया मैंने बहुत कोशिश की पूरा internet चान मारा YouTube पर हर वीडियो देख ली लेकिन मुझे कहीं भी सही तरीका नहीं मिला किस तरह से मैं अपने GTA 5 में complete games complete missions install करनू लोड करनू और फिर gaming करूं ये मुझे कहीं मिला इनी तरीका basically मेरा मसला ये कि मैंने pirated copy ली वी है मैंने GTA 5 की DVD उठाई थी बादार से और उससे game डाल लिया था तो वो original game नहीं है वो pirated copy है तो इसलिए मेरे पास ना social club का है कहीं ना ही मेरे पास कौन सा दिखा रहा था वो program data में कुछ है ना ही documents की profile है कुछ भी नहीं है इस तरह का कुछ भी नहीं है तो अगर तुम लोगों की भी pirated copy है तो भी उसका एक हल है वो मैंने ढून लिया है क्या है सबसे पहले तो तुम लोगों ने इस वीडियो में जो पहला ही लिंक दिया है सबसे पहला जो लिंक नीचे नजर आ रहा है उसको क्लिक कर दो जैसी तुम लोग उसको क्लिक करोगे तुमारे सामने ये gta5complete.rar file खुल जाएगी इसको तुम लोगों ने यहां से डाउनलोड करने ना है ये मैंने खुद की शेयर की वी है लिंक बनाके इसको जैसी तुम लोग क्लिक करोगे यहां पर यह देख सकते हो gta5complete.rar file हमारे पास चो हो चुकी है अब इसको तुम लोग क्लिक करोगे तो ये सामने तुमारे एक्स्ट्रैक करने के लिए winrar files खुल जाएंगी अब तुमने क्या करना है तुमने run command में जाना है windows की और r दबाके run command में जा सकते हो तुम लोग windows की और r से अगर नहीं खुल रा तुम लोगों का run dialogue box तो तुम यहां पर search पर क्लिक करके roaming का folder होगा roaming के folder में जब तुम जाओगे तो तुमें अब मिलेगा goldberg social club मेरा कहीं भी नहीं मिला मुझे मुझे documents में नहीं मिला मुझे program data में नहीं मिला मुझे यहां पर मिला app data में social club तो इसको अगर मैं social club को खोलूँ तो यहां पर gt5 तुमारे सामने शो हो जाएगा gt5 में यह कोई भी उल्टा सीधा लिखावा folder आएगा जरूरी नहीं सेम यही folder हो सिर्फ single folder होगा उल्टा सीधा कुछ लिखावा होगा 0f74 जैसे मेरा लिखावा तुमारे कोई और डिजिट्स भी हो सकते हैं इसको तुम लोग खोलोगे तो यहां पर तुमारे सामने save file सामने शो हो जाएंगी pirated copy की save file एप data में शो होती है जो के gta का pirated game होता है तो तुम लोगों ने यहां पर जो extract करनी है files उनको सामने ले आना है और sgta file number one और number two इन दोनों को copy करके यहां पर paste कर देना है जब तुम यहां पर इसको paste कर दोगे हो सकता है यह replacement का error दिखाए जैसे तुमारी अगर पहले से ही यहां पर save file मौजूद होगी तो यह कुछ इस तरह का error दिखाएगा कि replace the file in the destination तो तुम लोगों ने replace कर देना है file को यह इस file से दूसरी file replace हो जाएगी अब देखते है हमारा gta 5 complete missions load करता है या नहीं करता तो हम लोग gta 5 पर आएंगे और यहां पर हम लोग जाएंगे पहले settings पर क्योंकि पहले से ही game पर था इसको load होने में time लगता है यहां पर game पर वापिस आए हम लोग load game किया तो यहां पर तुम लोगों के सामने आ गया unknowing the truth 100% complete यानि game complete हमारे सामने show हो गया है pirated copy में भी हम लोग complete game load कर सकते हैं जिसको भी issue आ रहा हो complete missions नहीं डाल पा रहा हो वो इस तरीके को follow करे और पक्का तुम लोगों का हो जाएगा अगर नहीं होता तो comment में बताओ मैं complete help करूँगा सब की मदद करूँगा क्योंकि मैं जहां पसा हूँ वहाँ सब ही बसेंगे तो सब को complete missions चाहिए ही होते हैं तो मैं comments में लाजमी reply करूँगा सब की मदद करूँगा तो यह रेखो गेम हमारा हो गया complete completely load हो गया यह कौन है देखें जरा यह Franklin गंजा हो चुका है एन में Franklin गंजा हो जाता है हरे जूते पहन कर खड़ावाए अब हम escape दबाते हैं अगर अब map भी देखो तो complete map हमारे सामने load हो चुका है एक एक चीज का map हमारे सामने आ गया है दुनिया के आगरी कोने से लेकर दूसरे कोने तक completely load है सब कुछ और इसके इलावा अगर हम इसको हटाएं और अपने missions देखें गेम में जाकर replay missions पर जाएं तो हमारे पास 73 missions हैं the times come सब के सब mission हो चुके मेरा ख्याल में इसके बाद एक और mission होता है 74th mission जो होता है वो इसमें show नहीं हो रहा बाकी मेरा ख्याल में सारे missions show रहें इसमें लेकिन फिर भी मैं search कर लेता हूं कि last mission कौन सा था उसका भी बहुत अच्छा तरीका है तुम लोगों को मैं बता देता हूं आज तुम लोग क्रोम पर जाओगे क्रोम पर जाने के बाद लिखोगे gta base gta base.com यह gta base.com तुम लोगों के पास इसमें सारे gta के जितने भी हो gta 4, gta 5, sand india, y city सबके सबकी detail complete mission show होते हैं तुम लोग पर सकते हो उसे उनकी video भी देख सकते हो यह देखो मैं तुम लोगों को लगा कर दिखा देता हूं आज मैं तुम लोगों को complete guide कर रहा हूं के gta मैं कैसे घुसा जाए कैसे gta का कीड़ा बना जाए अब यहां पर तुम लोग देख सकते हो यह आ गए gta 5 पर हम अब gta 5 में हम लोग story missions पर जाएंगे यह story missions पर हम लोग click करेंगे तो complete सारे missions यहां पर show हो जाएंगे यह देखो number 1, number 2, number 3, number 12, number 27, number 43 और मैं number 53 पर था fresh meat पर जो मैंने माइकल को बचाया था Franklin बनके उसका कीमा बनने से बचाया था Michael का और उसको घर छोड़ दिया था उसके बाद हमें the ballad of rocko करना था लेकिन हम लोग नहीं कर पाया थे हमारा game crash हो गया था तो अब हमने complete missions लाली है हल भी निकाल लिया इसका इसके इलावा तुम लोग देख सकते हो सारे के सारे missions इतमे show हो रहे है एक detail यहां पर यह दिखा रहे कि 70 missions total है 70 missions और इसके इलावा Franklin के extra missions हो वो भी इसमें show हो रहे होते 74 missions इस विज़ा से दिखाता है तो उसमें दिखा रहा है 73 तो कोई एक assassination Franklin का रह गया होगा वो इस विज़ा से 73 दिखा रहा है वो भी हम लोग complete कर लेंगे तो 74 हो जाएगा तो तुम लोगों को आज मैंने तरीका बता दिया कि अगर तुम लोगो का इस से मसला हल हुआ complete missions load हुए के नहीं हुए और तुम लोगों को मैंने इस website कर भी वदा दिया है इस पर GTA 5 की एक एक detail मौजूद होती है जैसे पर एक mission खोल दूँ लास्ट वाला something sensible ending A तो यहां पर देख सकते हो एक detail दीवी है उसकी और end में video भी दीवी है कि किस तरह से game को complete करना है तो तुम लोगों ने इसको भी bookmark कर लेना है और मेरे तरीके से तुम लोगों ने missions को load कर लेना है आज की video के लिए इतना ही है मैं पड़वट जाता हूं GTA 5 का mission खेलता हूं तुम लोगों ने ये चैनल को subscribe to would you noob इस चैनल को subscribe लाजमी कर लेना है और most active subscriber बनके सार ही कर पाते मुश्किल होता है या easy होता है फिलहाल के लिए इतना ही है मैं पड़वट जाकर GTA 5 की gaming करता हूं take care बाबाए चलो बया GTA 5 के लूओ finally load हो गया GTA 5 के लूओ